हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए November 2024 की Love Tarot Reading. तो बहुत सारे लोगों का नीचे कमेंट सेक्शन पे सवाल होता है कि मैम क्या आप पर्सनल सेशन लेते हैं? यस ऑफ कोर्स, मैं पर्सनल सेशन लेती हूँ और पर्सनल सेशन में टैरो, एस्ट्रोलॉजी, काउंसलिंग, रेमेडीज़ सभी चीज़ें इंक्लूडेड होती हैं। और one on one session book करने के लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वीडियो के एंड में मेरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स मिल जाएंगी। आपने उस नंबर पे सिर्फ व्हाट्सएप करना है और आपको डिटेल्स मिल जाएंगी और डिटेल्स को फॉलो करके आप one on one session book कर सकते हैं। तो ये है आप लोगों के लिए November 2024 की Love Tarot Reading. और इस रीडिंग में आप जानेंगे कि खासकर नवंबर मंथ में आपकी लव लाइफ से रिलेटेड चीज़ें कैसी रहेंगी, आपके Partner की क्या एनर्जीज़ होंगी, आपकी क्या एनर्जीज़ होंगी, कौन सी छोटी-छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप नवंबर मंथ की एनर्जीज़ को बेहतर कर सकते हैं। तो चलिए जी नवंबर मंथ की रीडिंग शुरू करते हैं। चलिए Pisces, आप लोगों के लिए देखें कि November 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली नवंबर मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है एट ऑफ सोर्ड्स। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या नवंबर स्टार्टिंग में आप किसी चीज़ को लेकर, किसी सिचुएशन को लेकर काफ़ी बंधा हुआ महसूस कर रहे हैं और इसी वजह से या फिर अदरवाइज़ भी एक कन्फ्यूजन रहती हुई दिख रही है, थोड़े से परेशान हैरान हो रहे हैं। जो भी सिचुएशन है हो सकता है आपको समझ में नहीं आ रहा कि आप करें क्या, डायरेक्शनलेस फील कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि बहुत हेल्पलेस फील कर रहे हैं। और देखिए इसके लिए सब Pisces के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन डीपर लेवल के लिए वर्क का कार्ड कहता है या तो you know आपके वर्क फ्रंट पे कुछ इश्यूज मसले चल रहे हैं जिसकी वजह से आपका Relationship इफ़ेक्ट हो रहा है, यानी कि एक नेगेटिव इम्पैक्ट आपके Relationship में पड़ रहा है। होता है ना कभी-कभी कि वर्क इतना डिमांडिंग होता है कि हम Partner को अटेंशन नहीं दे पाते, Partner नाराज़ होते हैं और जिसकी वजह से फिर हम परेशान होते हैं, Relationship में इश्यूज होते हैं। कुछ के लिए ये एक सिनेरियो रह सकता है और कुछ Pisces के लिए हो सकता है कि आप बहुत एफर्ट कर रहे हैं अपने Partner के लिए, इस Relationship के लिए, और आपको वो एक आउटकम, वो एक रिजल्ट नहीं मिल रहा, इसकी वजह से आप परेशान हो रहे हैं। और यहाँ पे सेल्फ लव का कार्ड कहता है शायद आपको मन ही मन ये भी लग सकता है कि भाई आपने ना इस Relationship में खुद को नहीं प्रायोरिटाइज़ किया, आपने सेल्फ लव नहीं प्रैक्टिस किया और इसीलिए ये सब इश्यूज मसले हो रहे हैं। शायद आपको हेल्दी बाउंड्रीज बनानी चाहिए थी, शायद आपको खुद को भी अहमियत देनी चाहिए थी Relationship में, शायद आपने अपने से ज़्यादा Partner को अहमियत दी, Partner पे ज़्यादा फोकस किया और कहीं इसीलिए यहाँ पर अदरवाइज़ भी किंग ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है आप खुद को प्रायोरिटाइज करना चाह रहे हैं लेकिन नहीं कर पा रहे हैं, आप लॉजिकली चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं लेकिन नहीं कर पा रहे हैं, आप थोड़ा सा कंट्रोलिंग और डोमिनेटिंग तरीके से चीज़ों को डील कर पा रहे हैं, करना चाह रहे हैं लेकिन नहीं कर पा रहे हैं। हालांकि कुछ Pisces के लिए हो सकता है कि मिड नवंबर में आप काफ़ी कंट्रोलिंग और डोमिनेटिंग भी हो रहे हैं। एंड एंड नवंबर के लिए page of swords and clouds के कार्ड्स कहते हैं कि एक इरिटेशन है, फ्रस्ट्रेशन है एंड अगेन देखिए एक कंफ्यूजन तो पूरे ही नवंबर में रहती हुई दिख रही है। अब इस चीज़ को सुन के आपने परेशान नहीं होना है Pisces, क्योंकि सबसे पहली बात ये आपकी पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ नवंबर मंथ की रीडिंग है और टैरो गाइडेंस के लिए होता है। तो इस रीडिंग से क्या आपको गाइडेंस मिल रही है, आपने उस पर फोकस करना है, कैसे आप चीज़ों को इम्प्रूव कर सकते हैं, आपने उस पर फोकस करना है। और अगर आप ऐसा करेंगे तो डेफिनेटली नवंबर मंथ की एनर्जीज़ को आप बेहतर कर पाएंगे। नहीं तो देखिए Relationship में जो भी हो रहा हो, आप बहुत खुश हैप्पी नवंबर मंथ में नहीं रहते हुए दिख रहे हैं और माइनर इरिटेशन, माइनर फ्रस्ट्रेशन रहेगा। तो फिर से मैं कहूँगी कि देखिए आपने लिटरली नहीं हर चीज़ को लेना है इस रीडिंग में, आपने फोकस करना है कि क्या गाइडेंस कार्ड्स दे रहे हैं। और ट्रस्ट मी, अगर आप इस तरीके से इस रीडिंग को देखेंगे तो आपका नवंबर मंथ ठीक जाएगा, और अगर इस तरीके से नहीं देखेंगे तो फिर से कहूँगी परेशान होंगे। एंड पेज ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि एंड नवंबर में आपकी इमेच्योर एनर्जीज रह सकती हैं, आप थोड़ा सा ब्लंट स्ट्रेट फॉरवर्ड या फिर टॉन्टिंग वे में Partner से बात कर रहे हैं। एंड कहीं कुछ Pisces के लिए ये भी हो सकता है कि आप हर Partner की एक्टिविटी पे नज़र रख रहे हैं, उनको स्पाई कर रहे हैं, उनकी जासूसी कर रहे हैं, उनको स्टॉक कर रहे हैं, और इसीलिए या फिर अदरवाइज क्लाउड्स का कार्ड कहता है काफ़ी कन्फ्यूजन है, अगेन समझ में नहीं आ रहा कि क्या करें। और अब देखते हैं Pisces की आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। और आपके Partner के लिए देखिए सबसे पहले कार्ड्स हैं nine of pentacles and lily, और ये कार्ड्स कहते हैं कि आपके Partner बहुत वाइजली और बहुत समझदारी के साथ चीज़ों को डील कर रहे हैं, हेल्दी बाउंड्रीज बनाते हुए चल रहे हैं, सेल्फ को प्रायोरिटाइज कर रहे हैं और कहीं नवंबर स्टार्टिंग में काफ़ी प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं। कहीं वो किसी भी चीज़ के लिए आपके ऊपर डिपेंडेंट नहीं होना चाह रहे हैं इन अ पॉजिटिव वे। मतलब उनको ऐसे लग रहा है कि इमोशनली, मेंटली वो बहुत ज़्यादा ऑब्सेसिव नहीं होना चाह रहे हैं, वो बहुत ज़्यादा आपके ऊपर डिपेंडेंट नहीं होना चाह रहे हैं। एंड मिड नवंबर के बाद से इमोशनली लो फील कर रहे हैं, इमोशनली बहुत ही सेंसिटिव हो रहे हैं। देखिए आपके लिए मैंने देखा कि आप थोड़ा सा सरकास्टिकली बात कर रहे हैं, यानी कि ताना मार के बात कर रहे हैं, और आपके Partner के लिए नाइट ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि वो बहुत ही इमोशनली सेंसिटिव हो रहे हैं, यानी कि नॉर्मल बात भी उनको हर्ट कर सकती है। और यहाँ तो देखिए अगर आप ताना मार के बात करेंगे और वो इतने सेंसिटिव हो रहे हैं तो आप आपकी तो हर बात उनको बुरी लगेगी। तो थोड़ा सा इस चीज़ को भी आप चेक कर सकते हैं अगर आप नवंबर मंथ की एनर्जीज़ को बेहतर करना चाहते हैं। और दूसरी चीज़ देखिए, अगर मैं गाइडेंस देखूं तो मैच्योरिटी से चीज़ों को डील करें, क्योंकि आपकी इमेच्योर एनर्जीज भी रहती हुई दिख रही हैं Pisces. एंड अब आपके Partner के लिए देखें तो कहीं मिड नवंबर के लिए फोर ऑफ कप्स का कार्ड कहता है इमोशनली लो फील कर रहे हैं और किसी भी आपकी चीज़ में इतना इंटरेस्ट नहीं लेते हुए दिख रहे हैं। एक ना उनको बहुत बोर्डम सा, मोनोटनस सा महसूस हो सकता है कि भाई सेम ही चीज़ें चल रही हैं, कहीं you know कुछ चेंज ही नहीं है। तो कहीं आपके Partner के लिए अगर मैं देखूं तो एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट मिड नवंबर के बाद से मिसिंग रहता हुआ दिख रहा है। एंड साइथ स्नेक के कार्ड्स कहते हैं कि कहीं उनको ऐसा लग रहा है कि भाई इस Relationship में ट्रांसपेरेंसी नहीं है, या फिर आपकी तरफ से एक मैनिपुलेशन वो महसूस कर रहे हैं, या उनकी ही ऐसी एनर्जीज हैं जहाँ पे वो ही मैनिपुलेट कर रहे हैं। कहीं देखिए अगर लिटरल भाषा में मैं बोलूँ तो हो सकता है या तो वो आपसे कोई झूठ बोल रहे हैं या आप उनसे कोई झूठ बोल रहे हैं जिसकी वजह से इश्यूज हो रहे हैं, तो इस चीज़ को भी हम चेक करके करेक्ट कर सकते हैं। और स्नेक का कार्ड कहीं बिट्रेयल, डिसीट, चीटिंग की बात करता है। तो इस तरीके की एनर्जीज रहेंगी और इस चीज़ को सुन के आपने परेशान नहीं होना है। बहुत छोटी-छोटी सी you know चीज़ें भी कहीं डिसीट को रिप्रेजेंट करती हैं, जैसे कि हमने झूठ बोला या उन्होंने झूठ बोला तो वो भी देखिए एक गलत ही एनर्जी में देखा जाएगा। तो कहीं इस तरीके की एनर्जीज हैं। और साइथ का कार्ड कहता है कि कहीं कुछ चीज़ों को वो एंड करना चाह रहे हैं। अब देखिए ये सब Pisces के Partner के लिए डिफर करेगा क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, बट ये कुछ चीज़ों को एंड करना चाह रहे हैं। इक्का दुक्का Pisces के लिए, Pisces के Partner के लिए ये भी हो सकता है कि इस Relationship को किसी लेवल पे एंड करना चाह रहे हैं। अब देखिए इस चीज़ को सुन के परेशान नहीं होना क्योंकि ये बहुत ही डीपर लेवल के लिए उनके थॉट्स हैं और हमारे मन में बहुत सारे थॉट्स आते हैं, हर थॉट पे हम एक्शन नहीं लेते हैं। बट येस देखिए मिड नवंबर से एंड नवंबर तक उनकी एनर्जीज ग्रेट नहीं रहती हुई दिख रही हैं। कहीं अगेन कहूँगी इतना इंटरेस्ट नहीं ले रहे हैं, उतनी ट्रांसपेरेंसी नहीं रख रहे हैं, छोटी-छोटी सी बातें दिल पर लगा रहे हैं और ये चीज़ थोड़ा सा Relationship में इश्यूज क्रिएट कर सकती है। अभी देखते हैं कि Relationship में क्या रहेगा। तो अब देखते हैं कि नवंबर मंथ में क्या होगा। तो देखिए आपकी जो भी एनर्जीज हों, आपके Partner की जो भी एनर्जीज हों, यहाँ पे डॉग एंड लवर्स रिवर्स के कार्ड्स कहते हैं कि आप दोनों ही एक दूसरे के लिए बहुत लॉयल हैं, बहुत फेथफुल हैं और जो भी हो कहीं एक दूसरे को धोखा बियॉन्ड द पॉइंट आप दोनों ही नहीं देंगे, कहीं एक दूसरे के लिए हमेशा अवेलेबल रहेंगे। बोलते हैं ना कि प्यार और दोस्ती में दोस्ती ज़्यादा बड़ी होती है, क्योंकि प्यार टूट सकता है लेकिन एक गहरी दोस्ती होती है ना, तो फिर सब चीज़ें अच्छी होती हैं। या फिर मैं ऐसा भी कह सकती हूँ, दोस्ती में हर चीज़ जायज़ होती है, दोस्त की हम हर चीज़ को एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो कहीं एक बहुत ही गहरी वाली, बहुत ही पक्की वाली दोस्ती और अदरवाइज़ वफादारी, लॉयल्टी आप दोनों के बीच में रहती हुई दिख रही है। लवर्स रिवर्स का कार्ड कहीं Twin flame energies, soulmate वाली एनर्जीज की बात करता है, तो वो भी आप दोनों के बीच में रहता हुआ दिख रहा है। क्योंकि ये कार्ड रिवर्स है तो कहीं मिड नवंबर में एक डिस्टेंस किसी भी लेवल पे आप लोग महसूस कर सकते हैं, मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है, मिसकम्युनिकेशन हो सकता है, तो इस चीज़ का भी ख्याल रख सकते हैं। एंड स्टार्टिंग नवंबर के लिए क्वीन ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि कहीं एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट, मोटिवेशन मिसिंग रहता हुआ दिख रहा है। एंड देखिए फिर से कहूँगी, येस डॉग के कार्ड्स कहते हैं कि जो भी आप दोनों की एनर्जीज हों, आप दोनों दिल से, मन से एक दूसरे के लिए कमिटेड हैं, एक दूसरे के लिए हरदम हाजिर हैं, अवेलेबल हैं। एंड एंड नवंबर के लिए यहाँ पे विप का कार्ड कहता है कि फाइट्स आप दोनों के बीच में हो रही हैं और कहीं एक रिपीटेटिव पैटर्न आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक महसूस कर सकते हैं। होता है ना कभी-कभी हमें लगता है कि ये चीज़ गलत हुई, अब हम नेक्स्ट टाइम से ख्याल रखेंगे, लेकिन फिर से वही चीज़ रिपीट होती है। तो एक चीज़ें रिपीट होती हुई दिख रही हैं और चीज़ों को ठीक करने के लिए, सॉल्व करने के लिए Pisces इस रिपीटेटिव पैटर्न को भी ब्रेक करना बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इस चीज़ का भी आप ज़रूर ख्याल रखें। एंड सरफेस लेवल के लिए एट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है, अगेन या तो आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक बहुत ज़्यादा अपने प्रोफेशनल फ्रंट पे अटेंशन दे रहे हैं, फोकस कर रहे हैं, जिसकी वजह से Relationship में इश्यूज हो रहे हैं, या फिर आप दोनों ही एंड नवंबर में काफ़ी एफर्ट कर रहे हैं इस Relationship को बेहतर करने के लिए, इस Relationship को इम्प्रूव करने के लिए, जो भी इश्यूज मसले हैं उनको सॉल्व करने के लिए। तो ये था Pisces आप लोगों के लिए नवंबर 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो ज़रूर इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।